आपने थंबनेल पर पढ़ा होगा, इलाज के पहले इलाज के मायने को समझें। मुझे लगता है कि यह सबसे महत्वपूर्ण podcast है और ऐसा कोई भी podcast अभी तक यूट्यूब पर शायद अपलोड नहीं किया गया होगा। यह एक ऐसा टॉपिक है जिस पर लोग चर्चा करना नहीं चाहते हैं या करते भी हैं तो उसके गहराई में नहीं जाते हैं। आज हम लोग इसी मुद्दे पर बातें करेंगे और समझेंगे कि इलाज के सही मायने क्या हैं। सबसे पहले हम लोग एलोपैथी के बारे में जान लेते हैं। एलोपैथी में विभिन्न तरह के डॉक्टर होते हैं, जिनमें स्किन के लिए जो स्पेशलिस्ट होते हैं उन्हें dermetologist कहा जाता है, जो हृदय रोग विशेषज्ञ होते हैं उन्हें cardiologist कहा जाता है, जो बच्चे के विशेषज्ञ होते हैं वे पेडियाट्रिशियन होते हैं, जो स्त्री रोग विशेषज्ञ होते हैं ये गायनकोलॉजिस्ट होते हैं, जो यूरिन के विशेषज्ञ होते हैं, मूत्र रोग के विशेषज्ञ होते हैं उन्हें urologist कहा जाता है, जो किडनी के रोगों को देखते हैं उन्हें nephrologist कहा जाता है। तो इस तरह से विभिन्न तरह के डॉक्टर एलोपैथी में होते हैं। इसका तात्पर्य यह है कि एलोपैथ में संपूर्ण मानव शरीर के बारे में नहीं पढ़ाया जाता है, बल्कि उसके एक विशेष अंग के बारे में उन्हें शिक्षा दी जाती है, जिसके कारण विभिन्न रोगों के लिए विभिन्न तरह के स्पेशलिस्ट या विशेषज्ञ होते हैं। इस बात को हम लोग समझ चुके हैं। अब हम लोग थोड़ा जान लेते हैं, जब हम इलाज कराने जाते हैं तो गलती कहां पर कर जाते हैं। आज यदि देखा जाए तो कोई भी स्पेशलिस्ट, चाहे वे dermetologist हो, cardiologist हो, पेडियाट्रिशियन हो, गायनकोलॉजिस्ट हो, urologist हो या nephrologist हो, ये सभी डॉक्टर एक सामान्य तरीके के जनरल फिजिशियन की तरह काम करने लगे हैं। वे सभी तरह के पेशेंट को देखते हैं। एक dermetologist किडनी के पेशेंट को भी देख लेता है, हार्ट के पेशेंट को भी देख लेता है, एक गायनी भी इसी तरह से हर तरह के पेशेंट को देखता है, पेडियाट्रिशियन भी हर तरह के पेशेंट को देखने लगे हैं। तो यहां पर सबसे पहले जो गलतियां होती है, हम डॉक्टर के नाम को सुनते हैं, उनके ख्याति को देखते हैं और अपने किसी भी तरह के रोग के लिए उनसे जाकर संपर्क करते हैं, दिखाते हैं। परिणाम स्वरूप हम रोग से उबरने के बजाय हम रोग के चक्कर में और भी गहराई से फंसते चले जाते हैं। क्योंकि हमें सही तरीके से ये जानकारी नहीं होती है कि कौन से डॉक्टर किस तरह के विशेषज्ञ हैं, उन्हें किस रोग में महारत हासिल है। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है जिस पर हमें जरूर सोचना चाहिए। पहले हमें उस डॉक्टर के बारे में जानना चाहिए कि उन्होंने किस चीज की पढ़ाई की है, उन्हें किस चीज में महारत हासिल है, और तब हमें अपना इलाज कराने के लिए उनके पास जाना चाहिए। अब यहां पर एक प्रश्न उठता है, ऐसा हम क्यों करते हैं कि किसी भी डॉक्टर के पास हम अपने रोग को दिखलाने के लिए चले जाते हैं? ऐसा होने का प्रमुख कारण है लोगों से उस डॉक्टर के बारे में सुनना। अब आप ध्यान दें, मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं कि एक डॉक्टर जो cardiologist है, वे सभी तरह के पेशेंट को देख रहा है। एक व्यक्ति उसके पास गया जिसे पेट दर्द था, उसने उसे ये दवा दी और वे ठीक हो गया। अब उस व्यक्ति के द्वारा उस डॉक्टर का माउथ पब्लिसिटी किया जाने लगता है और किसी भी तरह के रोगी को वह अपना एक्सपर्ट एडवाइस देने लगता है। यदि किसी व्यक्ति को किडनी का रोग है तो भी वह उसे उसी डॉक्टर के बारे में रिकमेंड कर देता है, यानी कि एक nephrologist के पेशेंट को उस व्यक्ति के द्वारा सीधे cardiologist के पास जाने के लिए प्रोत्साहित किया जाने लगता है। इस तरह की घटनाएं हमारे समाज में बहुत घटती है। एक व्यक्ति अपने रोग के बारे में दूसरे व्यक्ति से चर्चा करता है और दूसरे व्यक्ति अपना एक्सपर्ट एडवाइस देकर उसे गलत जगह पर भेज देता है। परिणाम स्वरूप जिस व्यक्ति को रोग हुआ है वह रोग के चक्र में और भी फंसता चला जाता है और उसका स्वास्थ्य गिरता चला जाता है। यह था पहला पॉइंट, बड़ा ही महत्वपूर्ण है। अब एक दूसरे बिंदु पर मैं चर्चा करता हूं। इलाज का मतलब क्या होता है? इलाज का मतलब होता है एक बड़े डॉक्टर के पास जाना जिसका ख्याति काफी फैला हुआ है, चाहे वो किसी भी चीज का एक्सपर्ट हो, वह स्किन का विशेषज्ञ हो, हृदय विशेषज्ञ हो, बच्चों का विशेषज्ञ हो, स्त्री रोग विशेषज्ञ हो या फिर गुर्दे के रोग का विशेषज्ञ हो, इसे कोई फर्क नहीं पड़ता है। लोगों के बीच उनकी ख्याति है। एक व्यक्ति जो उनके पास जाता है वे सामान्य रोग के कारण जब ठीक होता है उसे प्रमोट करना प्रारंभ कर देता है और अलग-अलग रोगों के मरीज को के पास भेजना प्रारंभ कर देता है। इससे उन्हें कोई फायदा नहीं होता है, लेकिन अपने विशेष सलाह को देने के चक्कर में वे एक बीमार व्यक्ति के स्वास्थ्य को और भी अधिक खतरे में डाल देता है। अब पीपल मेंटेलिटी पर हम लोग बातें करते हैं। इलाज का मतलब किसी भी व्यक्ति के लिए यह होता है कि वे एक बड़े डॉक्टर के पास जाए। बड़े डॉक्टर का अर्थ है जिसका नाम फैल गया हो, जिसका बहुत बड़ा क्लिनिक या हॉस्पिटल हो, जहां उसे नंबर लगाना पड़े, इंतजार करना पड़े, फिर डॉक्टर से मिले और फिर तरह-तरह के टेस्ट करवाए, ढेर सारा खर्च करे और फिर उसे क्या होता है ये तो ऊपर वाले पर ही निर्भर करता है। लेकिन यदि ऐसे व्यक्ति के साथ कोई दुर्घटना घट जाती है तो भी वे इसे अपने सम्मान की तरह समाज में लोगों को बतलाना प्रारंभ करते हैं। मैंने इसे ढेर सारे लोगों को देखा है जो बहुत बड़े एलोपैथिक हॉस्पिटल में जाकर भर्ती हुए या फिर उनके रिश्तेदार भर्ती हुए, वहां पर उन्होंने 10 लाख 15 लाख रुपए भी खर्च किया और मरीज भी वापस लौटकर नहीं आया, लेकिन वे खर्च और उस हॉस्पिटल का स्टेटस उनके लिए सम्मान की बात हो गई और वे इसे लोगों के बीच काफी फक्र के साथ सुनाते हैं। उन्हें इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है कि उनके रिश्तेदार वहां से जीवित वापस आए या उसी जगह उनकी मृत्यु हो गई, लेकिन प्रेस्टीज है, लोगों के बीच इसे सुनाना वे अपना बड़प्पन समझते हैं। इस तरह के मानसिकता से हमें बचना चाहिए। हमें सही तरीके से रोग को समझना चाहिए, डॉक्टर को समझना चाहिए, उनके एक्सपर्टाइज को समझना चाहिए और फिर वहां पर दिखलाने के लिए जाना चाहिए। सामान्य लोगों को जिन्हें रोग के बारे में कोई भी जानकारी ना हो, उनसे रोग पर चर्चा नहीं करना चाहिए, बल्कि डॉक्टर से मिलकर अपने रोग के बारे में बतलाना चाहिए, फिर उनसे पूछना चाहिए, सर मुझे किस डॉक्टर से दिखलाना चाहिए, क्या आप इस रोग के विशेषज्ञ हैं, और फिर उनके सलाह के द्वारा कोई एक्सपर्ट डॉक्टर से मिलकर अपना इलाज करवाएं। इससे उनका स्वास्थ्य भी बेहतर होगा और वे रोग के चंगुल से भी निकल पाएंगे। अब हम लोग बातें करते हैं होम्योपैथ के बारे में। चूंकि मैं खुद एक होम्योपैथिक कंसल्टेंट हूं, लेकिन मैं इस podcast के माध्यम से होम्योपैथी को प्रमोट नहीं कर रहा हूं, बल्कि लोगों के बीच एक जागृति लाने का प्रयास कर रहा हूं। बड़ा ही रेलेवेंट लॉजिक है, तर्क है। यदि आपको पसंद आए तो आप कमेंट करें और नहीं पसंद आए तो नेगेटिव कमेंट करें, ताकि मैं भी जान सकूं मैं कहां तक अपने प्रयास में सफल हुआ हूं। होम्योपैथी में चूंकि लक्षणों के आधार पर रोग का इलाज किया जाता है, जिसके कारण इसमें विभिन्न तरह के विभाग नहीं होते हैं। यहां पर कोई dermetologist, cardiologist, urologist, gynaecologist, dentist या nephrologist नहीं होता है, बल्कि लक्षणों के आधार पर इलाज किए जाने के कारण एक डॉक्टर किसी भी तरह के पेशेंट को देख सकता है। हाँ, होम्योपैथ में कुछ कमियां भी हैं। होम्योपैथ में सर्जरी का कोई प्रावधान नहीं है, यह बिल्कुल एलोपैथी का क्षेत्र है। और एक होम्योपैथिक डॉक्टर जब इस बात को महसूस करे तो ऐसे पेशेंट जिन्हें सर्जरी की आवश्यकता है उन्हें सीधे एलोपैथ में उन्हें जरूर भेज देना चाहिए। लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा, उत्तम स्वास्थ्य के लिए होम्योपैथिक कंसल्टेंट से संपर्क करना, होम्योपैथ की दवाओं को लेना हर तरह से सुरक्षित होता है। और इसका यही कारण है कि यहां पर विभिन्न तरह के डिपार्टमेंट नहीं है, विभिन्न तरह की पढ़ाई नहीं है, एक ही पढ़ाई है और उस पढ़ाई के द्वारा हर तरह के रोग का निदान किया जा सकता है। चूंकि होम्योपैथी एक लक्षणानुसार चलने वाली पैथी है, यहां पर लक्षणों का इलाज किया जाता है, किसी रोग का नहीं। इसकी दवाओं का कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता है, बशर्ते इसे सही तरीके से एडमिनिस्ट्रेट किया जाए। फ्रेंड्स, ये था हमारे आज का podcast. मुझे आशा है यह आपके लिए काफी महत्वपूर्ण होगा। कम से कम हर व्यक्ति अपने जीवन में कभी ना कभी तो बीमार जरूर पड़ता है। वे यदि इस podcast को सुनते हैं तो वे निश्चित रूप से सही तरीके से अपने स्वास्थ्य को वापस प्राप्त कर सकेंगे, वे सही डॉक्टर से मिल सकेंगे और अपना इलाज करा पाएंगे। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। This is Dr. N.K. Sinha signing off. See you in the next video. Thanks for listening this podcast.